यहाँ पे स्मॉल केस को लेकर क्वेश्चन किया है हनी डुडेजा जी ने। इनका कहना है आशु भाई स्मॉल केस में रिटर्न बहुत अच्छे आते हैं और एक्सपेंस रेशियो भी नहीं, एक्सपेंस रेशियो नहीं लगता है। आ, मेरा दिमाग घुमा रहा है स्मॉल केस। मैंने चार मंथ पहले एक फ्रेंड को म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने को कहा था, मतलब इन्होंने किसी को कहा था चार महीने पहले इन्वेस्ट करने के लिए म्यूचुअल फंड में, लेकिन उसने म्यूचुअल फंड की जगह स्मॉल केस में इन्वेस्ट किया और उसको अच्छे Returns मिले, ऐसा इनका कहना है। तो आ, देखो, मैंने स्मॉल केस को लेकर काफ़ी वीडियोस बनाए हुए हैं। काफ़ी लोग स्मॉल केस को एकदम बेकार प्रोडक्ट मानते हैं, यूजलेस प्रोडक्ट मानते हैं, लेकिन मैं यूजलेस प्रोडक्ट नहीं मानता। कुछ लोगों के लिए यूजफुल प्रोडक्ट है, लेकिन ज़्यादातर लोगों के लिए नहीं। जहाँ तक बात आती है स्मॉल केस की, तो चार महीने में अच्छे Returns मिले हैं ना, चार महीने में दिखेंगे आपको अच्छे Returns. लेकिन मैं हमेशा कहता हूं कि जब भी आप किसी भी स्ट्रेटजी, स्मॉल केस के अंदर भी क्या होता है, जो बास्केट्स हैं एक तरीके की स्ट्रेटजी फॉलो करते हैं, किसी भी स्ट्रेटजी वो कितनी सक्सेसफुल है ये लॉन्ग टर्म में आपको समझ में आती है। तो जो लॉन्ग टर्म से छः साल, सात साल, आठ साल से जो स्मॉल केस हैं उनका आप रिजल्ट देखो ना कि वो कितना अच्छा परफॉर्म किए हैं। दो साल, तीन साल, पाँच साल में तो काफ़ी सारे स्मॉल केसेस दिखेंगे जिनको आपको काफ़ी काफ़ी हाई दो साल में अस्सी अस्सी परसेंट के भी रिटर्न दिखेंगे, लेकिन वो लॉन्ग लास्टिंग नहीं है ना। लॉन्ग लास्टिंग वो है जो सात साल आठ साल से जितना सी ए जी आर वो जनरेट करके दे पा रहा है। तो पूरा मैंने स्मॉल केस पूरा एकदम छान दिया है और सबकी जब हम बात करते हैं तो सबसे पहले जो पेड स्मॉल केस है उनको तो हमें सबसे पहले साइड में निकाल के रख देना चाहिए। पेड स्मॉल केस का जब आप कॉस्ट एडजस्टेड रिटर्न देखोगे पंद्रह से अठारह परसेंट भी पहुंचना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। कॉस्ट एडजस्टेड रिटर्न मतलब जो चार्जेस आपने दिए हैं ऊपर ऊपर जो आपको रिटर्न दिखता है वो चार्जेस के साथ दिखता है, उसको अंदर जब आप ओपन करके देखते हो तो आपको कॉस्ट एडजस्टेड रिटर्न दिखता है, जिसमें जो डीपी चार्जेस वगैरह होती है, जो एक्सपेंस चार्जेस होती है, जो स्मॉल केस का सौ रुपया के आसपास कुछ लगता है वो चार्जेस होती है, सब हटाने के बाद तो पंद्रह सोलह सत्रह परसेंट भी मुश्किल होता है जो पेड स्मॉल केस होते हैं। कुछ स्मॉल केसेज हैं जो कि पिछले सात आठ सालों से हैं और काफ़ी बढ़िया काम कर रहे हैं। तो इन स्मॉल केस का भी अगर आप कॉस्ट एडजस्टेड रिटर्न देखते हो, ये फ्री वाले हैं, पेड वाले से बढ़िया स्मॉल केस फ्री वाले होते हैं। तो फ्री वाले जो ये स्मॉल केस है इनका कॉस्ट एडजस्टेड रिटर्न देखोगे तो कुछ स्मॉल केस के आपको लॉन्ग टर्म में twenty percent, twenty two percent, eighteen percent, nineteen percent ऐसे दिख जाएंगे। और मैं इन स्मॉल केसेस को बढ़िया मानता हूं, ये अच्छे स्मॉल केस होते हैं। जैसे डिविडेंड एरिस्टोक्रेट हो गया, आपको लगभग उन्नीस परसेंट उन्नीस परसेंट, बीस परसेंट ऊपर नीचे थोड़ा दिखेगा, लेकिन इसी के आसपास का सात आठ साल का इनका रिटर्न दिखेगा। प्लस एक से दो परसेंट के बीच में डिविडेंड भी ऊपर नीचे इनका होते रहता है, कभी one percent, one point one percent, one point five percent dividend भी ऊपर नीचे होते रहता है। तो ये रिटर्न प्लस डिविडेंड मिल जाता है, तो ये अच्छा रिटर्न हुआ ना। या फिर एंजल वन का एक A R Q by Angel One small case है, उसका आपको दिखेगा अट्ठाईस, उनतीस, उनतीस, तीस, तीस परसेंट कभी कभी उसका दिखेगा आपको रिटर्न, लेकिन एक्चुअल में तीस परसेंट का रिटर्न उसका रहता नहीं है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा जैसे क्वांट शिफ्ट करती है वैसे ही जो ये एंजल वन वाली स्मॉल केस है वो भी बहुत ज़्यादा शिफ्ट करती है, बहुत जल्दी जल्दी ऊपर नीचे शिफ्ट करती है, बाई सेल बाई सेल करती है, महीने के अंदर में समझो वो पूरा पोर्टफोलियो चेंज कर लेती है लगभग लगभग अपना। तो इस कारण से क्या होता है कि बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंटली बाइंग एंड सेलिंग के कारण, जो मैं आपको बताता हूँ कि क्वांट में जो quant mutual fund में जो एक प्लस पॉइंट है कि वो भी फ्रीक्वेंटली बाइंग सेलिंग करती है, लेकिन हमें कोई चार्ज नहीं देना पड़ता, डीपी चार्ज ना देना पड़ता है, ना ट्रांजैक्शन चार्ज देना पड़ता है। तो यहाँ पे क्योंकि फ्रीक्वेंटली बाई सेल करने के कारण चार्जेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, जो आप अपने ब्रोकर को चार्ज देते हो, जो अपने डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट को चार्ज देते हो। स्मॉल केस का तो सौ दो सौ रुपये चार्ज ही होता है, असली चार्ज तो ब्रोकर और डीपी का लग जाता है बार बार बाई सेल करने में। तो इस कारण से जो उनतीस परसेंट तीस परसेंट रिटर्न दिखता है उसका कॉस्ट एडजस्टेड रिटर्न बीस परसेंट के आसपास निकल के आता है, ये होता है। तो इस कारण से मुझे कोई भी स्मॉल केस नहीं मिला, पूरे स्मॉल केस में एक भी बास्केट ऐसा नहीं मिला जो लॉन्ग टर्म में कॉस्ट एडजस्टेड रिटर्न बीस बाईस परसेंट से ऊपर जनरेट कर रहा हो। मतलब बीस परसेंट के पास ही बहुत कम पहुंच पाते हैं और उसके ऊपर का तो बात ही छोड़ दो। तो शॉर्ट टर्म में आपको हाई रिटर्न दिख रहे हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म में हाई रिटर्न बहुत ही कम स्मॉल केस है जो जनरेट कर पा रहे हैं, वो भी फ्री वाले, पेड वाले तो वो भी नहीं कर पा रहे हैं। आप ऐप डाउनलोड करो, लॉगिन करके ओपन करके पूरा चेक करके देख लो। तो इसलिए जो लोग चाहते हैं कि उनकी जो स्टॉक्स की होल्डिंग है वो प्रॉपर उनके डीमैट अकाउंट में स्टॉक्स के रूप में रहे, तो उनके लिए स्मॉल केस हो जाता है प्रोडक्ट अच्छा। कुछ फ्री वाले स्मॉल केसेस के अंदर इन्वेस्ट करके अपना आराम से लॉन्ग टर्म इन्वेस्टेड रह सकते हैं। लेकिन अगर आप mutual fund में इन्वेस्ट कर सकते हैं और एनवी आपके डीमैट अकाउंट में रहती है, आपको कोई इशू नहीं है, दिक्कत नहीं है, तो वैसे में लॉन्ग टर्म जो इन्वेस्टमेंट होता है उसमें जो small cap funds हैं या कभी-कभी कुछ तो मिड कैप फंड्स भी जो लॉन्ग टर्म वाले स्मॉल केसेस हैं उससे ज़्यादा रिटर्न दे रहे हैं। तो इसलिए mutual funds clearly winner है यहाँ पे। प्लस mutual funds के अंदर हमें एक बार इन्वेस्ट करके फिर कुछ देखने समझने की ज़रूरत नहीं होती। स्मॉल केस में जब भी रीबैलेंस होता है तो आपको वहाँ पे रीबैलेंस करना पड़ता है, नहीं करोगे तो अगेन आपके रिटर्न अफेक्ट हो जाएंगे वहाँ पे। तो ये चीज़ होती है। तो थोड़ी सी स्मॉल केस के अंदर परेशानी ज़्यादा है और लॉन्ग टर्म में Returns small cap funds जितने नहीं दे पाती है। बस ये दो प्रॉब्लम स्मॉल केस के अंदर।